क्या आपको पता है? अनेकॉंडा आपको जखड कर मिंटों में आपकी हड़िया तोड़ सकता है? क्या आप जानते है? लीफ कटर एंट अपने वजन से पचास गुना ज्यादा भार उठा सकती है? क्या आपने सुना है कि डंग बीटिल अपने वजन का 1181 गुना वजन उठा स तो ये वीडियो अंग तक जरूर देखे ताकि कोई भी इंफरमेशन चूट ना जाए जब बात हो रही है दुनिया के ताकतवर जानमरों की तो भालू को इस लिस्ट में सबसे पहले शामिल करना तो बनता है भालू की प्रजाती ग्रिसली बेर काफी ताकतवर होती है ये लगबग अपने वजन जितना ही वजन आसानी से उठा सकता है यानि की एक भालू बड़े ही आराम से 200 किलो तक वेट उठा लेता है उसके साथ ही ये प्रजाती काफी गुसेल प्रवर्ती की होती है और आक्रमक भी ये अकेले ही भेडियों के पूरे जुन से लड़ने की ताकत रखते है इसके अलावा इनका बाइट फोर्स काफी ज्यादा होता है 975 PSI बाइट फोर्स के साथ ये भालू एक बॉलिंग बॉल को बड़े ही प्यार से क्रश कर सकते है तो जड़ा सोचिए ये इनसानों का क्या हाल करेंगे ब्रिज्ली बेर इसी क्वालिटी और आक्रमक प्रवर्ती की बचह से नौर्थ अमेरिका में कई लोगों को बुरी तरह घायल कर चुके है 9. ग्रीन अनकांडा साप को देखकर तो वैसे ही किसी की भी पसीने छूट सकते है और अगर कोई ग्रीन अनकांडा देख ले तो शायद बेहोशी हो जाए अनकांडा 20-30 फीट तक लंबे हो सकते है और इनका वजन 500 किलो तक हो सकता है जो की एक साप के लिहाज से बहुत ज़ादा है इसलिए ये अनकांडा दुनिया का सबसे बड़ा और ताकतवर साप है बैसे तो अनकांडा में जहर नहीं होता लेकिन इनका क्रशिंग पावर काफी ज्यादा होता है इतना ज्यादा कि अगर ये किसी को जकड ले तो उसकी हड़ियों को मिंटों में चकना चूर कर सकते है ये अपने शिकार को इतने पावर से क्रश करते है जैसे कोई हाथी किसी इनसान के उपर बैठ गया हो ग्रीन अनकॉंडा, वाइल्ड पेग और जैडवार तक को अपना शिकार बना सकते है यहाँ तक की मौका मिलने पर ये इनसानों को भी नहीं छोड़ते ये अपने शिकार को बुरी तरह जकड कर पहले उसकी हड़िया तोड़ते है और फिर उसको एक बार में निकल लेते है इस हाथी को अगर धरती पर मौझूद सबसे बड़ा और ताकतवर जानवर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा क्यूंकि ये अपने वजन का तेड़ गुना वजन उठा सकते है जहां इनका वजन तीन हजार किलो से लेकर छे हजार किलो तक होता है वही ये छे हजार से लेकर तस हजार किलो तक का वजन काफी आसानी से उठा सकते है बात करें इनकी लंबाई की तो इनकी लंबाई 13 फीट तक हो सकती है इतनी ताकत के साथ ये बड़े बड़े पेड, खंबे और गाडियों को खिलोने की तरह एक जगह से दूसरी जगह पटक सकते है इन हातियों का अपर बॉडी स्ट्रक्चर काफी जादा मजबूत होता है जो उनको काफी ताकत देता है साथ ही इनकी चमड़ी भी काफी मोटी होती है जो इनको और भी ज़्यादा रफ और टफ बनाती है भेड बकरियों के दूर के रिष्टेदार मस्क आक्स ना तो देखने में और ना ही नेचर में अपने रिष्टेदारों जैसे होते है जहां भेड़ बकरियों को पालतू जानवर की तरह रखा जाता है वही मस्क आक्स को पालतू समझना बहुत बड़ी भूल के बराबर है देखने से ही खतरनाक लगने वाले इस जानवर का सिर्फ एक ही वार इंसान को अच्छी खासी चोट दे सकता है 400 किलो तक बजन वाले ये जानवर काफी गुस्से वाले होते है और मेटिंग सीजन में ये और भी ज्यादा अग्रेसिव बन जाते है जब फीमेल्स के लिए मेल्स की लड़ाई होती है तो वो नजारा देखने लायक होता है अपने भारी वतन के साथ जब दो मेल मस्क आउक्स लड़ते है तो इनको देखने में अच्छे अच्छों के रॉंग्टे खड़े हो जाते है जिस अग्रेशन से ये आउक्स आपस में लड़ते है अगर उसी अग्रेशन से किसी दूसरे जानवर पर हमला कर दे तो बल भर में उस जानवर की हड़िया चकना चूद हो सकती है अगर बात हो रही हो ताकतवर जानमरों की तो हम टाइगर को पीछे कैसे छोड़ सकते है टाइगर कितना ज़्यादा ताकतवर होता है इस बात का अंदाजा आप इससे लगा सकते है कि अगर लायन और टाइगर की लड़ाई करा दी जाए तो टाइगर आसानी से बाजी मार जाएगा टाइगर इतना ताकतवर होता है कि वो अपने वजन से दो गुने वजन वाले शिकार पर हमला कर सकता है इसका मतलब अगर नॉर्मली टाइगर का वेट 300 किलो होता है तो ये 600 किलो तक के जानमर पर हमला कर सकता है इसलिए टाइगर जिराफ और भालू जैसे जानवरों का आसानी से शिकार कर सकते है इनके शरीर की धारिया इनको जाडियों में चिपने में मदद करती है साथ ही टाइगर अच्छे तेराग भी होते है और ये किसी पेड़ पर भी आसानी से चड़ सकते है टाइगर की एक्वालिटी इनको शिकार करने के लिए पॉफिक्ट जानमर बनाती है इंसान के डियने से लगबग मिलता जुलता डियने रखने वाले गोरेला को अगर ताकतवर जानमरों के लिस्ट में शामिल ना किया जाए तो थोड़ी नाइंसाफी होगी वैसे तो गोरेला की हरकते फणी होती है लेकिन अगर इनको एक बार गुस्सा आ जाए तो फिर इनको समभाल पाना काफी मुश्किल है आपको जानकर हैरानी होगी कि गोरेला अपने वेट का 10 गुना वजन उठा सकता है इसका मतलब गोरेला एक बार में लगबग 70 किलो वजन वाले 20 लोगों से अकेले भिड़ सकता है इसकी अपर बाडी स्ट्रेंथ इतनी अच्छी होती है कि ये अपने हाथों से ही किसी का कच्चुमबर बना सकता है इसके अलावा इनका बाइट फोर्स शेर के बाइट फोर्स से दुगना होता है यानि कि इनका बाइट फोर्स 1300 PSI होता है इसका मतलब अगर इस लिस्स से हाथी और भालू को हटा दिया जाए तो कोई दूसरा जानवर कोरिला के आगे टिक नहीं सकता खास कर तब जब कोरिला गुस्से में हो अब बात करते हैं दुनिया की सबसे बड़ी चिपकली कोमोडो ड्रागन की ये चिपकली बड़े होने के साथ साथ काफी ताकतवर भी होती है अगर बात करें इस चिपकली की लंबाई और वजन की तो ये 10 फीट तक लंबी हो सकती है और इसका वजन 70 किलो तक हो सकता है ये चिपकली इतनी ताकतवर इसलिए भी है क्योंकि ताकतवर बाइट फोर्स के साथ ही इनके पास अपने शिकार के लिए जहर भी है जहां एक तरफ इनका बाइट फोर्स 1000 PSI होता है वही इनका जहर इतना खतरनाक होता है कि किसी भैस को भी मौत की नींद सुला सकता है ये कोमोडो ड्रागन जानवरों पर ही नहीं इनसानों पर भी हमला कर सकती है और एक बार ये अपने वजन के 80% वजन वाले जानवर को आसानी से खा सकती है इसलिए बड़े जानवर जैसे कि हिरन और जंगली सुवर को भी ये अपना शिकार बनाने से पीछे नहीं हटती पचास गुना जादा वजन अपने जबड़े में फसा कर या फिर सिर पर रखकर एक जगर से दूसरी जगर ले जा सकती है इसका मतलब जैसे कोई 100 किलो का व्यक्ती अपने सर पर 5000 किलो वजन उठा ले अब तो शायद आप समझी गए होंगे कि हमने इस छोटी सी चीटी का नाम यहां क्यों शामिल किया है सिर्फ बड़ा साइज होने से ही कोई ताकतवर नहीं बनता बलकि अपने बूते पर बड़ा काम करने से बनता है जैसे कि यह चीटी और अब हम आपको बताएंगे एक और छोटे चानवर के बारे में इस जीव का नाम इसके राइनसिरस जैसे सींग की वज़र से रखा गया है इनको हर्कुलीस बीटिल भी कहा जाता है और वो किस लिए यह आपको थोड़ी देर में खुद पता चल जाएगा 6 इंच के साइस वाले ये बीटिल अपने वज़न का 8500 गुनाभार उठा सकते है आप इसको इस तरह समझ सकते है कि कोई एक अकेला 100 किलो का आदमी लगबग 3,000 किलो के 24 हाथियों को उठा ले हमें तो सुनने में ये इंपॉसिबल सा लगता है लेकिन इस बीटिल के लिए बिलकुल पॉसिबल है अब शायद आप समझ गए होंगे कि इस बीटिल का नाम हर्कुलीस बीटिल क्यू है जैसे हर्कुलीस के बारे में कहा जाता है कि वो इतने ताकतवर थे कि 100 तन वज़न उठा सकते थे उसी तरह से बीटिल भी काफी ताकतवर है खत्रे से बचने के लिए ये खुद को पती, कूडे और मिटी में छुपा लेते है अब आप सोच रहे होंगे कि बड़े जानवर इतना ज्यादा वजन कैसे नहीं उठा पाते वो इसलिए क्योंकि बड़े जानवरों का खुद का वजन काफी ज्यादा होता है जिसकी वज़र से उनकी स्ट्रेंग्ध और एनरजी अपना वजन ढोने में ही खर्च हो जाती है वही छोटे जानवरों के पास कम वजन होने की वज़र से इनका मसल मास्क बढ़ जाता है और ये ज्यादा वजन उठा पाते है तो बारी है ये जानने की किस लिस्ट के टॉप पर कौन है ये बीटल ना सिफ दुनिया का सबसे मसबूत बीटल है परकि शरीर से वजन के कमपारिशन में सबसे मसबूत जानवर भी है अगर बात करें इनके साइज और वेट की तो ये करीब 6 इंच तक बढ़ सकते है और इनका वजन करीब 100 ग्राम होता है ये अपने शरीर के वजन का 1141 गुना वजन खीच सकते है मतलब ये किसी आदमी दुआरा 6 डबल डेकर बस खीचने के बराबर है दंग बीटल इस सूपरपावर का इस्तमाल तूसरे चोर बीटल से अपने गोबर की बॉल्स को बचाने के लिए करती है साथ ही मेटिंग पीरियड में फीमेल्स को इंप्रेस करने के लिए भी डंग बीटल्स अपनी शक्ती का प्रदर्शन करते है इसके अलावा ये गोबर की भारी गेंदो को अपने घरों में वापस रोल करके ले जाने में भी काफी ताकत का इस्तमाल करते है आज इस वीडियो को देखने के बाद चायद आपको ये बात काफी अच्छे से समझ आ गए होगी कि कbait बार छोटे जानवर भी इतने ताकतवर हो सकते है कि अपने से हजारों गुनाजादा वजन उठा सकते है ये बात हमें एक बहुत खुबसूरत चीज सिखाती है कि हम कुछ भी हासिल कर सकते है बस सही दिशा में अपनी शक्ती का सही इस्तमाल करने की ज़रूरत है अगर आपको आज के हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताई